दोस्तों नौर्टीस्ट जो उत्तर पर अपूर्वी भारत का जो हिस्सा है हमारे यहां पे अनेकों कम्यूनिटी स्ट्राइब्स है अलग-अलग इंडिजनिस लोग हैं और अगर आपने पिछले 47 सालों का जो इतिहास भारत का देखा है अलग-अलग समय में अलग-अलग नेताओं ने हमारे नौर्टीस्ट के उत्तर पूर्वी भारत के अलग-अलग कम्यूनिटीस के इंडिजनिस ग्रुप्स के जो हमारी कफिनाईया हैं, सोच है इन्हें हमारे लीडरों ने बहुत सालों से यह उप्पाया है हमारे और आपके प्रियर्वेता जो आपके प्रेजिडन्ट है श्रीज विजेर उन्कुल जी चाहे मिजोराम के हमारे जो लीडर है श्रीजोराम फांगा जी या अलग-अलग नागलेंप के अरुनाचन प्रदेश के मनिपूर के हमारे मेगलायक के जैसे प्रेजिडन्ट जी थे इन अलग-अलग लीडरों ने हमारे अलग-अलग इशूस को अलग-अलग लेवल पर उठाया है शायद रास्ते अलग हो रास्ते अलग हो लेकिन हमारे मकसद और मंजिल एक ही था चाहे हमारे तरीके अलग हो इस सोच को और इस मकसद को उठाने के लिए अलग-अलग उठाये मैं इस पर विचार करने नहीं आया कि कौन सा रास्ते सही था या गलग था लेकिन जैसे मेरे ताह हमारी मंजिल एक ही थी आज जिस तरीके से हमारे नौटीज के हमारे अलग-अलग कम्यूनिटीज, इंडिजिनिस ग्रूप ट्राइबल कम्यूनिटीज को जो अलग-अलग कटिनाया हुई है इन कटिनायों के खिलाफ आवाज उठी हमारे लोगों ने हमारे इस पवित्तर भूमी को रक्षा करने के लिए इसकी रक्षा के लिए आवाज उठाई हमारे सेंसकारों हमारे विचारदारों को हमारे कल्चर को इसको पटेक करने के लिए इसकी रक्षा के लिए हम लोगों ने आवाज उठाई हमारे युवाओं को उनकी रक्षा के लिए हमारे इन लिगों ने आवाज उठाई हमारी मा बेहनों के लिए उनकी रक्षा के लिए अलग अलग आवाज हमारे लिडरों ने उठाई हमारे आने वाले पीडियों के लिए फ्यूचर जेनेरेशन के लिए हमारे अलग अलग लिडरों ने अलग अलग लेवल पर पूरे 39 में आवाज उठाई और जब मैं यह कहता हूं हम किसी के खिलाक नहीं है हम किसी के खिलाक नहीं है हमें मागू है कि भारत में हमें सभी के साथ रहगा है हमें मागू है कि जैसे भारत आगे बड़े हम चाहेंगे कि नौटीज का हर कम्यूनिटी हर नागरिक साथ आगे बड़े क्योंकि पूरा डिवेलप्मेंट तभी आएगा जब हर एक नागरिक हर कम्यूनिटी का जब वो आगे पड़े तभी देश बढ़ेगा इसलिए हमें कोई आपक्ति नहीं है हम सब के साथ काम करना चाहते हैं सब के साथ आगे पड़ना चाहते हैं लेकिन अगर हमारी पवित्र भूमी को चीनने की कोशिश की या हमारे संस्कारों को हमारे कल्चर को हमारे वित्ति रिवास को बदलने की कोशिश की हमारे युवाओं की फ्यूचर को नष्च करने की कोशिश की अगर हमारे आने वाले पीडियों की जो जेनरेशन का जो भविश्चे है उसे खतम बदने की कोशिश की तो हम चुट नहीं रहेंगे और तब ही भी इसे स्रीकार नहीं करेंगे हाँ देश बक्त है और देश के लिए हम काम करेंगे लेकिन अगर हमारे ट्राइब और कमुलिटी हमारे इंडिनिजिस लोगों के खिला अगर कुछ हुआ तो हम भी चुक नहीं ले सकते हैं हुआ झाइ बाते हैं और अभी दो स्थरीके यौश करेंगे मेडरे बाते हैं मैं हमाया हूँ